नमस्कार, apkaakhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. लोकसभा चुनाव की आधिकारिक घोषणा भले न हुई हो, लेकिन चुनाव प्रचार शुरू हो चुका है। तो हम एक तरह से कह सकते हैं कि लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। प्रधानमंत्री जिस तरह से धुआंधार दौरे कर रहे हैं और उनके विरोधी जिस तरह से अभी अपनी रणनीति बनाने में या विचार विमर्श करने में या गठबंधन की, की जो कील कांटे हैं उनको दुरुस्त करने में लगे हैं, तो उससे जो चित्र उभर कर आता है वो ये आता है कि ये निर्बल की लड़ाई बलवान से है, कहीं कोई मुकाबला नहीं है। और मुकाबला नहीं है तो ये मैं अपनी ओपिनियन, अपनी राय के रूप में नहीं बता रहा हूँ। आप 2019 के आंकड़े उठाकर देखिए, उसके आधार पर, मैं उसी के आधार पर बता रहा हूँ कि ये लड़ाई जो है निर्बल और बलवान की है। बलवान से कोई मुकाबला ये निर्बल लोगों का है नहीं, वो शोर कितना भी मचा लें। तो वो शोर मचाने के लिए क्या करेंगे? वो प्रधानमंत्री पर निजी आक्षेप करेंगे, टिप्पणियां करेंगे, देश को तोड़ने की बात करेंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाएंगे, सनातन धर्म के खिलाफ बोलेंगे, जय श्री राम के खिलाफ बोलेंगे, भगवान राम के खिलाफ बोलेंगे, रामचरितमानस के खिलाफ बोलेंगे। तो विपक्ष के ये एजेंडे हैं, इनसे आप समझिए ये हताश निराश जो है वो विपक्ष का एक ही सहारा है कि जितनी गाली दे सको, जितना कोस सको मोदी को, भाजपा को, ये बात तो समझ में आती है। यहाँ तक तो मैं समझ सकता हूँ कि राजनीतिक विरोधी हैं, मोदी को कोसना, भाजपा को कोसना, उनकी निंदा करना, आलोचना करना, ये उनका जनतांत्रिक अधिकार है। लेकिन इससे आगे जाकर देश के खिलाफ बोलना, अगर कोई कांग्रेस का राज्यसभा उम्मीदवार जीत जाता है, वहाँ पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा क्यों लगना चाहिए? उसको डिफेंड क्यों करना चाहिए कांग्रेस पार्टी को? ये उससे बड़ी बात है। अगर ये माना जा सकता है कि भाई भीड़ में कुछ ऐसे लोग आ गए, असामाजिक तत्व थे, पाकिस्तान समर्थक तत्व थे, उन्होंने नारा लगा दिया, तो अगर उस पर तुरंत त्वरित कार्रवाई करती, उसको स्वीकार के करके कांग्रेस पार्टी, तो दृश्य अलग होता। कांग्रेस पार्टी पहले तो इनकार ही करती रही कि ऐसी कोई घटना हुई है, फिर कहा जांच कराएंगे, जब जांच में सामने आएगा तब एक्शन लेंगे। जांच हुई, फॉरेंसिक उसकी जांच हुई आवाज़ की, और, और पता चल गया कि पाकिस्तान जिंदाबाद के न-। अब सवाल ये किसने लगाया, ये आप कह रहे हैं। भाई पहली बात तो ये थी कि नारा लगा कि नहीं, और ये साबित हो गया आप ही की जांच से कि नारा लगा।
तो नारा लगा तो उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए कि नहीं? अगर एक्शन नहीं हो रहा है तो उसके लिए कौन जिम्मेदार है? अगर उसको डिफेंड किया जा रहा है, उसका बचाव करने की कोशिश हो रही तो कौन जिम्मेदार है? जो ए राजा बोल रहे हैं या उदयनिधि स्टालिन ने जो कुछ बोला सनातन धर्म के खिलाफ, अगर आप उसके विरोध में खड़े नहीं हो रहे हैं तो इसके लिए जिम्मेदार कौन है? ए राजा ने जो कुछ बोला, हालांकि कांग्रेस के प्रवक्ता ने उसका विरोध किया, उससे अपने को अलग किया, लेकिन उससे आगे कुछ नहीं हुआ। कहीं से ये ज़बानी धमकी भी नहीं दी गई कि अगर ए राजा ने अपना बयान वापस नहीं लिया, अगर माफ़ी नहीं मांगी तो हम गठबंधन से बाहर आ जाएंगे। अगर इस तरह का कोई सख्त संदेश कांग्रेस की ओर से जाता तो लगता कि कांग्रेस इस मामले पर गंभीर है और वो ए राजा ने जो कुछ बोला है उससे सहमत नहीं है। ये केवल जो है ज़बानी जमा खर्च से लोगों को समझ में आता है कि इसका क्या मतलब होता है, जबकि आपका अतीत लोगों को पता है कि आप किस तरह का, का एक्शन किस समय लेते हैं। manishankar ayyar उसका सबसे बड़ा उदाहरण है। उन्होंने जो बातें बोली, विवादास्पद बातें बोली, पर जब लगा कि नुकसान होगा राजनीतिक रूप से, चुनाव में नुकसान होगा, तो आपने उनके खिलाफ एक्शन लिया, पार्टी से निकाल दिया। उसके बाद फिर जो है जैसे ही चुनाव ख़त्म हुआ उनको वापस ले लिया। तो लोगों को मालूम है कि आपका एक्शन भी तात्कालिक होता है और अपनी ज़रूरत के हिसाब से, अपने फ़ायदे के हिसाब से होता है, उसमें कोई कन्विक्शन नहीं होता है। लेकिन वो एक्शन भी नहीं लिया गया। मैं तो कह रहा हूँ केवल धमकी अगर दी होती, ये बयान ही दिया होता कि अगर ए राजा के बयान पर डीएमके कोई एक्शन नहीं लेता है तो हमें गठबंधन के बारे में पुनर्विचार करना पड़ेगा। लेकिन कांग्रेस पार्टी ऐसा कर नहीं सकती। पूरे देश में उसके पास गठबंधन के साथी ही नहीं हैं। तमिलनाडु में उसकी जो नौ सीटें हैं वो डीएमके की कृपा से हैं। तो डीएमके के बारे में ऐसा बोलने का साहस जो है कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व नहीं जुटा सकता, इसलिए खामोश है। इसलिए जो है rahul gandhi मंदिर मंदिर घूमकर शिव भक्त और राम भक्त अपने को डिक्लेयर कर रहे हैं और उधर जो है उनके सहयोगी दल के वरिष्ठ नेता जो है भगवान श्री राम के बारे में अपमानजनक बातें बोल रहे हैं। कांग्रेस उनके खिलाफ किसी तरह की कार्रवाई की मांग भी नहीं कर रही है। तो ये जो मैं बात कर रहा था आंकड़ों की, आंकड़ों से बात जो है कई बार ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आती है वो और ज़्यादा वो सही लगती है। ओपिनियन तो किसी की भी, देखिए मेरी ओपिनियन अलग हो सकती है, आपकी अलग हो सकती है। राय हम जो है अपनी पसंद नापसंद, किसके बारे में क्या सोचते हैं, किस विचारधारा को अच्छा मानते हैं, किसे बुरा मानते हैं, इसके आधार पर राय बन सकती है। लेकिन तथ्य जो है वो जो है इंडिविजुअल के नहीं होते, वो साझा होते हैं। जो फैक्ट है वो सबके लिए वही है, चाहे मैं हूँ, चाहे मेरा कोई विरोध करने वाला है या मेरी निंदा आलोचना करने वाला, कोई भी हो, फैक्ट उसके लिए भी वही रहेगा जो मेरे लिए है। तो 2019 के 21 राज्यों की बात कर रहा हूँ। 2019 के लोकसभा चुनाव में 21 राज्यों में जो भारतीय जनता पार्टी और उसके विरोधियों की परफॉर्मेंस थी उसकी बात कर रहा हूँ। इसमें से सात राज्य, असम सहित सात राज्य जो है नॉर्थ ईस्ट के हैं, बाकी चौदह राज्य जो हैं उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और पूरब के हैं। एक एक राज्य का नाम लेता हूँ। उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, उड़ीसा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, गोवा और मैं सात राज्य असम सहित नॉर्थ ईस्ट के बता ही चुका हूँ। इन 21 राज्यों में इसी संख्या से अंदाज़ा लगेगा कि ये लड़ाई किस तरह की है। इन 21 राज्यों में कांग्रेस पार्टी की 12 सीटें हैं, सिर्फ 12। और इन 21 राज्यों में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? 325, 325। 325 सीटों में से कांग्रेस की 12 सीटें हैं। सहयोगी दो ही जगह हैं, एक महाराष्ट्र में और एक झारखंड में। झारखंड में एक सीट है जेएमएम की। महाराष्ट्र में शरद पवार के पास एक लोकसभा सीट बची है, लेकिन पहले की भी मान लें तो पिछले चुनाव में 2019 के चुनाव में बीजेपी और उसके साथियों को मिली थी इकतालीस, forty one out of forty eight। बाकी सीटों में से एक सीट निर्दलीय को गई थी, नवनीत राणा को, जो अब भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, और छः सीटें कांग्रेस और एनसीपी के खाते में गई थी, जिसमें से चार सीटें एनसीपी को मिली थी और दो कांग्रेस पार्टी को। इसी तरह से झारखंड में एक सीट कांग्रेस को मिली थी, एक सीट जेएमएम को मिली थी। तो उनको भी जोड़ लें तो ये संख्या कहीं आगे बढ़ती नहीं है। और इन राज्यों में जिन राज्यों का मैंने नाम लिया, 21 राज्यों का, इनमें लगभग लड़ाई एक बिहार और एक महाराष्ट्र और झारखंड, ये तीन राज्य अगर छोड़ दें, जहां झारखंड में जेएमएम साथ है कांग्रेस के, महाराष्ट्र में शरद पवार और उद्धव ठाकरे साथ हैं और बिहार में आरजेडी साथ है, तो कहीं कोई सहयोगी दल कांग्रेस पार्टी के साथ नहीं है। तो लड़ाई सीधी कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच है। और जहां भी लड़ाई सीधी कांग्रेस और भाजपा के बीच होती है, उसमें बीजेपी का स्ट्राइक रेट 90% से ऊपर होता है, चौरानवे परसेंट, पंचानवे परसेंट, मतलब 94, 95, 96% तक। अब इन 21 राज्यों का आप मन में एक बार फिर से नाम लीजिए एक एक करके, और मुझे ये बताने की कोशिश कीजिए, अपने मन में सोचिए और अपने आप को ही बताइए, हम लोगों की का सीधा संवाद तो उस तरह से हो नहीं रहा है, तो ये सोचिए कि कोई एक राज्य, कोई एक राज्य आपको दिखाई देता है जहां आपको लग रहा हो कि कांग्रेस पार्टी 2019 के चुनाव के मुकाबले इस बार ताकतवर हुई है, उसकी ताकत बढ़ी है, उसका जनाधार बढ़ा है, उसका वोट बढ़ने की संभावना है। होगा नहीं होगा इस पर नहीं जाते हैं, वो तो होगा नहीं होगा उसका नतीजा तो 2024 के लोकसभा चुनाव के नतीजे आएंगे तब पता चलेगा। लेकिन संभावना के स्तर पर भी अगर आप देखें तो इनमें से किसी राज्य में कांग्रेस पार्टी के वोट या फिर सीटें बढ़ने की भी कोई संभावना दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही है। लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी की दृष्टि से देखें तो उसकी संभावना लगातार नज़र आ रही है। बिहार में अब नीतीश कुमार के लौटने के बाद उसकी स्थिति बेहतर हुई है। झारखंड में चूँकि चौदह सीटें हैं, कुल फोर्टीन सीट्स हैं, उनमें से बारह पहले जीत चुकी है, तो उसमें ज़्यादा बढ़ने की संभावना अगर होगी तो एक सीट या ज़्यादा से ज़्यादा दो सीट। इसी तरह से उत्तर प्रदेश में बढ़ने की काफ़ी संभावना है। चौंसठ सीटें जीती थी बीजेपी, दो सहयोगी दल को मिली थी छाछठ, सिक्सटी सिक्स। अब इस बार जो सर्वे आ रहे हैं उनके मुताबिक बीजेपी अठहत्तर तक सीटें जीत सकती है, 78 आउट ऑफ 80। आप इससे अंदाज़ा लगाइए उत्तर प्रदेश में बीजेपी की क्या स्थिति है। बीजेपी एक तरह से जो है, हाँ एक सहयोगी दल छूट गया था मुझसे, उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी है, लेकिन समाजवादी पार्टी के खुद ही खड़े होने की ज़मीन नहीं है, वो कांग्रेस को कहाँ खड़ा करेगी। तो इसलिए जो है वो सहयोगी होना न होना दोनों बराबर है, केवल औपचारिकता के नाते एक गठबंधन है। दरअसल दोनों पार्टियों के सामने समस्या ये है कि वो जितनी सीटें लड़ना चाहते हैं, जैसे समाजवादी पार्टी 62 सीट्स पर उम्मीदवार खड़े करना चाहती है और कांग्रेस पार्टी के लिए 17 दी है, इन दोनों पार्टियों के लिए उम्मीदवार खोजना मुश्किल होगा। उम्मीदवार कहाँ से ले आएंगे, एक दूसरे को भी नहीं दे सकते हैं, दोनों की हालत ऐसी है। तो जब जिसको उम्मीदवार खोजे नहीं मिल रहे हों, उस पार्टी से जीत की उम्मीद आप कहाँ से कर सकते हैं। तो ऐसे में कांग्रेस पार्टी की स्थिति, मेरा मानना है कि 2019 के चुनाव का जो नतीजा है वो शायद उनके लिए बहुत बेहतर नज़र आएगा जब 2024 का चुनाव नतीजा सामने आएगा। अब चुनाव की स्थिति ऐसी विकट हो तो जाहिर है कि जो कमज़ोर पक्ष है उसको क्या करना चाहिए, ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए, ज़्यादा ताकत लगानी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को जोड़ना चाहिए, अपना जनाधार बढ़ाने की कोशिश करना चाहिए, लोगों के बीच में अपनी बात को ज़्यादा प्रभावी ढंग से पहुंचाने की कोशिश करनी चाहिए। ऐसा कुछ भी करती हुई कांग्रेस पार्टी नज़र नहीं आ रही है। rahul gandhi जो कुछ बोलते हैं उससे मुझे लगता है कि कांग्रेस का वोट घटता है, एक भी वोट बढ़ने की संभावना नहीं बनती है। उनको पता नहीं है कि जनता के बीच में किस मुद्दे की, किस समस्या की, किस समस्या के समाधान की गूंज होगी। वो जो रेजोनेंस होती है जो जनता से आती है, उसकी पकड़ उनको नहीं है। इसलिए उनको लगता है कि उनको जो सही लगता है, उनको जो ठीक लगता है, वो मुद्दा बोलते रहेंगे, उसका फ़ायदा होगा। पिछले 20 साल से वो यही कर रहे हैं और लगातार फेल हो रहे हैं। इसके बावजूद उनको कोई समझाने वाला, कोई बताने वाला, है नहीं और उनको खुद समझ में नहीं आया। कुछ लोग होते हैं जो अपनी असफलता से सीखते हैं। असफलता आपको ज़्यादा सिखाती है सफलता की तुलना में। लेकिन rahul gandhi के मामले में ये नियम भी जो है वो अपवाद बन गया है। असफलता ने उनको कुछ नहीं सिखाया है, या आप ये भी कह सकते हैं कि उन्होंने कुछ सीखना ज़रूरी नहीं समझा है, क्योंकि सीखना ज़रूरी आप तब समझते हैं जब इस बात का एहसास होगा आपको कि आपने कुछ गलत किया है या आपने जो किया है वो सही नहीं था। अगर सही नहीं था तो सही क्या होता, सही करने के लिए क्या करना चाहिए, क्या बदलाव करना चाहिए, ये सब प्रक्रिया तब शुरू होती है जब सबसे पहले आप ये स्वीकार करें कि आप गलत हैं। यहाँ तो अभिजात्य वर्ग का जो अहंकार है वो इस बात को स्वीकार ही नहीं करने देता कि गलत हैं। वो मानकर चलते हैं कि हम सही हैं, बाकी गलत हैं, हमारे विरोधी गलत हैं, यहाँ तक कि मतदाता गलत है। मतदाता को समझ में नहीं आ रहा है कि सही बात क्या है। हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो अपना नुकसान कर रहा है। उनको लगता है कि भाजपा को वोट देना, मोदी को वोट देना, मोदी की लोकप्रियता बढ़ाना, ये काम जो लोग कर रहे हैं, जो जनता कर रही है, जो मतदाता कर रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं, वो देश का अहित कर रहे हैं। तो ऐसे में कांग्रेस की सुधार की कोई गुंजाइश दूर दूर तक मुझे तो नज़र नहीं आ रही है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।